ये मैंने ले लिए है थोड़े दो प्याज और दो लिए हैं मैंने आलू और मैं आज अभी पराठा बनाऊंगी और जो इनमें से कुछ बचेगा उसका मैं बहुत ही बढ़िया इस्तेमाल करूंगी। जो आप पाँच छः हज़ार रुपया लगाते हो पार्लर में, वो नहीं लगाना पड़ेगा, आप ऐसे कर लेना और मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको डिटेल में बताती रहूँगी। और जितना भी किचन में ये सामान निकलता है सब्जियों का, मैं वो रख देती हूँ, खाद बनाती हूँ उसकी, वो भी काम पे लेती हूँ। सिलके भी देखिए काम में आते हैं मेरे इंडोर प्लांट के लिए, बहुत बढ़िया खाद का काम करते हैं। और अभी मैं आलू को ऐसे कर लेती हूँ, ग्राइंड कर लिया है मैंने उसके साथ, और पंजाबी में उसे मूली कंडा बोलते हैं, कुछ लोग तुरमा बोलते हैं। और देखिए जी मैंने इसे कर लिया है, अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। और मैं अब जो आलू का जूस है ना उसे निकाल लूँगी और ऐसे इसे मैं निकालते ही जल्दी से फ्रिज में स्टोर कर लूँगी। इसका मैं कैसे इस्तेमाल करती हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। पहले मैं आपके साथ पराठा बना लूँगी, उसके बाद करूँगी, आप मेरे साथ जुड़े रहिए। और ये देखिए इतना सा जूस आया है। और अब मैं प्याज को ना थोड़ा सा दरदरा पीस लूँगी, इसका भी जो जूस निकालना है ना मैंने। और देखिए जी ये प्याज को भी मैंने दरदरा कर लिया था, ग्राइंड कर लिया था इसे, तो ज़्यादा एकदम ग्राइंड नहीं किया है, थोड़ा सा किया है, जैसे आप पराठे में डालते हो उसी हिसाब से। और ये मैंने प्याज का भी देखिए जी जूस निकाल लिया है और आलू और प्याज का जूस निकाल लिया है। जो आलू और प्याज है उनको मैं जल्दी से पराठे के लिए तैयार कर लूँगी और जो जूस निकाला है मैं बाद में बताती हूँ। और बाहर मेरा गार्डन में छोटे से <laughs> बालकनी गार्डन में लगा हुआ है कड़ी पत्ता, तो मैं देखिए जी कड़ी पत्ता निकाल रही हूँ। कितना अच्छा अब बढ़िया हो रहा है ये कड़ी पत्ते का झाड़। तो तो ये आ गया था कड़ी पत्ता। और मैं अभी इसमें जो मसाले डालने हैं, मैंने मेरा सिंपल मसाले रहते, जीरा, जवैन और कलौंजी डालूंगी मैं। कलौंजी बहुत हर किसी को एक सब्जी में डेली डालनी चाहिए, बहुत ही ये क्या क्या इसके फ़ायदे हैं ये गूगल ही कर लेना, मैं तो बोल नहीं पाऊँगी इतना सा ज़्यादा। और अभी मैंने नमक, मिर्ची और जीरा जवैन मसाला डाला है जो गरम बनाया हुआ था घर पे, वो डाल दिया है मैंने। और थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डालना है मैंने। और अभी मैं इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी पराठे के लिए, मैं इसे तैयार करना है अभी। और दो पराठे बनाने हैं इसके मैंने। और हनी और सॉरी गुरलीन और मकेंजा चले गए हैं स्कूल, तो सुरिंदर आए हुए हैं, इनके लिए एक बढ़िया सा पराठा बनाना है मैंने। तो मैंने सोचा कि आज कुछ ऐसे दिखाई नहीं दे रहा था। ये है जी आंवला पाउडर। और जो मैंने प्याज का जूस निकाला था ना, उसमें मैं दो स्पून ये ना आंवले का पाउडर मिक्स कर रही हूँ। तो पहले मैं अपना ये काम कर लूँ, क्यों जब तक मैं पराठा खाऊंगी बनाऊंगी तब तक इसका भी काम हो जाएगा। और इसमें मैं डाल रही हूँ बादाम ऑयल, बस आधा हाफ स्पून ऐसे करीब इतना डाला है बस। कोई भी आप ऑयल डाल सकते हो, मेरे पास बादाम का था तो मैंने डाल लिया, आप कोई भी ऑयल पसंद करते हो वो डाल लेना। और जी इसे मैं अच्छे से अभी अपने लगा लूँगी, सर को, बालों को लगा लूँगी अच्छे से। और बढ़िया सी स्मूथनिंग बनाने हैं, बाल स्मूथ करने हैं आज मैंने। और जो स्ट्रेटनिंग करवाते हैं ना हज़ारों रुपए दे के, मैंने करवाई थी और उसके बाद जो मेरे हा बालों का हाल हुआ कभी फिर बताऊंगी। और आज बस इतना ही देखिए कि मैंने प्याज का जो रस है उसमें मैंने आंवले का पाउडर डाला है। बहुत सारे पाउडर डाल सकते हो, फिर कभी शेयर करूंगी। आज मैंने आंवले का डाला है तो आप यही देखिए। और देखिए जी ये मैंने लगा लिया है प्याज का जूस और आंवले का पाउडर मिक्स करके। जब तक मैं नाश्ता बनाऊंगी, घर के दूसरे काम करूंगी, तब तक ये अपना काम कर लेगा। ऐसे सेपरेट इसे लगा के जब मैं बैठूंगी और टाइम फिर ना बोर आ जाता है कि मैंने कब स्नान करना है, टाइम भी ख़त्म नहीं होता। तो ऐसे काम करना है पूरा, सुबह सुबह है अभी तो काम भी हो जाएगा तब तक मेरा ये। अब मैं आ गई थी किचन में और मैं अभी जल्दी जल्दी दो बढ़िया से मोटे मोटे और लंबे चौड़े दो पराठे बना लूँगी, एक अपने लिए और एक बनाऊँगी सुरेंद्र के लिए। और पराठा जो मेरी तेलुगु फ्रेंड है उनको बनाना नहीं आता, मैं इसलिए बहुत दिखाती हूँ। <laughs> तो वो वो देखिए जी बन रहा है अभी पराठा। మీరు చూసుకోండి మంచిగా, నేను పరాఠా రెడీ చేస్తున్నా, ఇప్పుడు ఇట్లా చేస్తున్నా, మీరు కూడా చేసుకోండి। ये मैं मैं अभी तेलुगु में बात कर रही थी क्योंकि मेरी एक फ्रेंड बोलती है थोड़ी सी बीच में तेलुगु बात किया कर। तो एक रोटी मैंने ऐसे बेल ली है और साइड पे रख दी है। ఒక చపాతీ రెడీ చేసి నేను సైడ్కి పెట్టిన, ఇంకో చపాతీ రెడీ చేసి ఆలు దానిపైన పెట్టాలి. తర్వాత ఇంకో రెడీ చేసిన చపాతీ పక్కనే ఉంది కదా, దాని పైకి పెట్టి ఇట్లా ప్రెస్ చేసి పరాఠా రెడీ అవుతుంది. देखिए जी मैंने पराठे के ऊपर लगा ली है अच्छे से, मैंने आलू लगा लिए हैं और प्याज लगा लिए है जो मैंने ऐसे ग्राइंड किया था, उसके साथ तुरमा था। तो अब क्या है कि मैं इसको अच्छे से पराठे को ऐसे ज़्यादातर लोग आलू को बॉईल करके ही बनाते हैं, मगर ऐसे भी बहुत बढ़िया बनता है। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना। बॉईल करना, ये करना, वो करना बहुत टाइम लग जाता है, मगर उसका टेस्ट अपना ही रहता है, इसका टेस्ट अपना है। और देखिए जी एक पराठा बन गया है बढ़िया से, बड़ा बनाया है मैंने, दो की जगह एक ही बना दिए हैं। और सुरेंद्र को थोड़ी सी मोटी रोटी और पराठा बड़ा ही पसंद है तो मैं इसी हिसाब से बना रही हूँ। तो और पराठा देखिए जी हो रहा है अभी तैयार। और इसे मैं लगाऊंगी दो स्पून घी भर भर के और अच्छे से मैं कड़क करूँगी। गैस को थोड़ा कम ही कर लेना आप, ज़्यादा गैस हो तो कड़क नहीं होता, ऐसे जल जाता है तो फिर अच्छा नहीं लगता। ఇది చూడండి పరాఠా రెడీ అయింది ఇప్పుడు మంచిగా, రెండు పరాఠా రెడీ అయింది. और మీరు కూడా ఇట్లా చేసుకోండి.
पराठा जी मैंने दही और घी रखा है और मिर्ची रखी है और एक मैंने खट्टा मीठा अचार रखा है ये सुरेंद्र के लिए। और सुरेंद्र को मैंने नाश्ता दे दिया था और मैं फिर अब आ गई थी। अच्छे से मैंने हेड बाथ कर लिया था और देखिए जो मैंने प्याज और प्याज का रस उसमें ऑयल लगा के मैंने कोई भी आप ऑयल लगा लेना, आपको जो भी पसंद है, मगर वो लगाया था और मैंने दो तीन स्पून मेरे प्याज के रस के थे और एक स्पून मेरा ऑयल था, कोई भी ऑयल ले लीजिए। और देखिए जी मैंने चार घंटे कम से कम रखा है, साढ़े चार घंटे। उसके बाद मेरे जो भी किचन का काम और घर का काम ख़त्म होने के बाद मैंने अच्छे से हेड बाथ किया। और देखिए मेरे बाल और बाल शैम्पू करने के टाइम मैंने जो आलू का रस था ना, उसमें मैंने मेरे दो तीन स्पून आलू के रस के थे और एक स्पून मैंने शैम्पू का लगाया है, बीच में मिक्स कर लिया था। और फिर मैंने ऐसे नहाया सर और फिर देखिए मेरे बाल देखिए कितने शाइन कर रहे हैं। और देखिए स्ट्रेटनिंग बढ़िया हो गई है, फ्री में बस पराठा बनाइए और स्ट्रेटनिंग कर लीजिए। <laughs> और ऐसे नहीं है कि हर बार पार्लर जाना है, घर पे भी बहुत कुछ कर सकते हो। और आप मेरी वीडियो को ऐसे ही देखते रहिए और आपके साथ मैं बहुत कुछ शेयर करना चाहती हूँ, मगर आप मेरी वीडियो को ही शेयर नहीं करते, इसलिए मैं भी चुप बैठ जाती हूँ। और फिर मिलती हूँ आपको किसी नेक्स्ट व्लॉग में। आपको मेरे ब्लॉग अच्छे लग रहे हैं तो फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिए। और मेरी स्ट्रेटनिंग देखिए कितनी अच्छी है और बाल मेरे देखिए कितने अच्छे हैं। फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।